हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो रेसिपी बना रही हूँ ना, ये बच्चों को तो बड़ी पसंद आई। चलिए देखते हैं आपको कैसी लगती है। तो हुआ यूँ कि शाम को बच्चे खेल कर आए, बोलते हैं मम्मी बड़ी ज़ोर की भूख लगी है। तो मैंने कहा ठीक है। घर में देखा तो सिर्फ दाल रखी हुई थी। मैंने चलो इसी से कुछ बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो हमें लेनी है बची हुई दाल, और ये मैंने दो से तीन हरी मिर्च ले ली है और धनिया पत्ती धोकर काट कर रख ली है। और इसके अलावा हमें लेना है कटा हुआ अदरक, ये मैंने कद्दूकस कर लिया है अदरक। और अब सबसे पहले एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल देना है और उसमें सबसे पहले ये मैंने डाल दिया कद्दूकस किया हुआ अदरक, हरी मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और बस इन्हें थोड़ा सा ब्राउन होने तक इस प्रकार से भून लेना है और उसके बाद डाल देनी है इसमें दाल। तो ये दाल को अब पकाना है, इतना पकाना है कि इसका पानी जो है वो सूख जाए और ये मसाला पेस्ट जैसा बन जाए। तो अब इसे पकाते रहना है कंटिन्यूसली, बीच बीच में इस प्रकार से चला देना है। तो ये देखिए इसका पानी कम होते जा रहा है। और इसमें हमें नमक नहीं डालना है क्योंकि दाल में ऑलरेडी पहले से नमक डला हुआ था। तो ये देखिए मसाला जो है सूखते जा रहा है और ये देखिए इस प्रकार से हमें सुखा लेना है पानी को। और अब लीजिए इसे हम निकाल लेंगे, एक बाउल में निकाल के रख लेंगे। तो ये मैंने इसे निकाल लिया है और इसे निकाल लेना है, इस प्रकार से निकाल के रख लेना है। और अब इसमें ऊपर से हमें मिलानी है थोड़ी सी धनिया पत्ती, और नमक डालने की तो ज़रूरत है नहीं क्योंकि दाल में पहले से है। तो बस इसे मिक्स कर लेना है और अब इसे एक साइड रख देंगे। और अब लगाते हैं आटा। तो ये मैंने छोटी कटोरी से डेढ़ कटोरी करीबन आटा ले लिया है। मैंने कम आटा लिया है क्योंकि मसाला जितना था उसी के अकॉर्डिंग लिया है। उसमें थोड़ा सा नमक डाला है मैंने। और अब पानी डाल के इसे गूंद लेना है। जैसा रोटी के लिए लगाते हैं पराठे के लिए, सेम वैसे ही आटा लगा लेना है। तो ये देखिए इस प्रकार से मैंने ये आटा लगा लिया है और अब इसे रख देंगे। और सबसे पहले मसाले को टेस्ट कर लेते हैं कि इसमें नमक बराबर है या नहीं। नमक बराबर है तो अब इसे एक साइड रख देते हैं और आटे की बना लेते हैं लोई। तो ये मैं इसकी थोड़ी बड़ी बड़ी लोई बना रही हूँ। जिस प्रकार से आलू के पराठे के लिए हम लोई बनाते हैं, बस वैसे ही इसमें आटे की ये लोई बना लेनी है।
थोड़ा सा आटा बच रहा था तो मैंने थोड़ा थोड़ा करके सभी पेड़े में लोई में इसे लगा दिया और इस प्रकार टोटल ये चार लोई बन गई हैं। अब इसमें मैं मसाला भरती हूँ। तो सबसे पहले इसमें आटे में लगा के, ताकि हाथ में ना चिपके, और इस प्रकार से इसे थोड़ा बड़ा बना लेना है और उसके अंदर मसाला भर देना है। जो मिक्सचर तैयार किया है इसे भर देंगे। इस प्रकार से इसे पैक कर देना है। ये देखिए, और बस इस प्रकार से इसे बना के भर के मैंने रख लिया एक साइड। अब इसमें भी इसी प्रकार से मसाला भर लेंगे। पहले मसाला भर के रख लेते हैं और फिर इन्हें पराठे जैसा बेल लेना है। तो बारी बारी से अब इन्हें बेल के मैं रख ले रही हूँ। ये देखिए, ये इस साइज़ का बना लेना है और इसी प्रकार से इन्हें बेल लेना है। तो ये देखिए, मैंने सभी पराठों को बेल लिया है और अब एक तवा गर्म होने के लिए रख दिया है मैंने। इस पर ऑयल डाल दिया और इस प्रकार से इसे फैला देंगे और अब इन पराठों को इस पर एक एक करके सेक लेंगे। इस प्रकार से दोनों तरफ पलट के इन्हें सेक लेना है। कम ऑयल का बहुत ही पौष्टिक नाश्ता है ये, बच्चों को बहुत पसंद आया है। आप भी कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको कैसी लगी ये रेसिपी, और वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये देखिए, पराठे बनके तैयार हो गए हैं। बच्चों ने तो बड़े शौक से इसे खाया। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।